दोस्तों, जितने भी एच I V AIDS के पेशेंट हैं या फिर वो लोग जो कि अभी अभी किसी एच I V या एड्स पेशेंट के संपर्क में आए हैं या फिर कहीं किसी कॉल गर्ल के संपर्क में आए हैं या फिर किसी अननोन पर्सन के संपर्क में आए हैं जिन पे उनको शक है कि उसको एच I V या एड्स हो सकता है, तो ऐसे लोगों को ये कंफ्यूजन होता है कि ये विंडो पीरियड क्या होता है, इसका प्रॉपर मीनिंग क्या होता है, ठीक है, और ये कितने दिनों का होता है कि भाई कितने दिनों बाद अपने को विंडो पीरियड का पता लगता है। विंडो पीरियड मीन्स कितने दिन, बेसिकली कितना लंबा होता है विंडो पीरियड, क्योंकि बहुत सी जगहों पे अलग अलग कंफ्यूजन है। तो आज की वीडियो में यही कंफ्यूजन आपका दूर करने वाला हूं कि विंडो पीरियड क्या है और ये कितने दिनों का होता है। तो दोस्तों, ये चैनल स्पेशली HIV AIDS के पेशेंट के लिए है, तो क्योंकि इस चैनल के ऊपर मैं सिर्फ और सिर्फ एचआईवी और एड्स के ही वीडियो डालने वाला हूं, साथ ही कुछ हर्पीज और सिफिलिस के वीडियो डालने वाला हूं। इसके अलावा कोई वीडियो नहीं होंगे, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Manish Sharma और मैं एक आयुर्वेदिक डॉक्टर हूं। तो बिना किसी देरी के अपना वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जो एचआईवी और एड्स है, ठीक है, इसके अंदर जो विंडो पीरियड आपने नाम सुना होगा, तो इसका जो बेसिकली सिंपल सा मतलब मैं आपको समझा देता हूं क्या होता है कि आप जब भी किसी एचआईवी या एड्स पेशेंट के संपर्क में आते हो, ठीक है, आप कांटेक्ट में आए, उसके साथ सेक्स किया हो या फिर उसके साथ ब्लड ट्रांसफ्यूजन हुआ हो, ठीक है, कोई भी तरीके से कांटेक्ट में आए हो, उस दिन से लेके आपको पॉजिटिव आता है, यानी एचआईवी पॉजिटिव आता है टेस्ट के अंदर, वो दिन तक के बीच का जो समय होता है उसको कहते हैं विंडो पीरियड। ठीक है, एक ये एक कंफ्यूजन अभी क्लियर हो गई। अब ये कितना लंबा हो सकता है ज्यादा से ज्यादा, अभी बात करें साइंटिस्ट की, तो वो लोग मानते हैं भैया ये जो विंडो पीरियड है 45 डेज टू टू 90 डेज तक होता है, यानी 45 दिन से लेकर 90 दिन तक होता है, ठीक है। पर ये चीज मैं नहीं मानता हूँ, क्योंकि वो बोलते हैं भैया आप 90 दिन के बाद में नहीं आता या 90 दिन से पहले पहले ही आ जाता है, पर ये चीज मैं नहीं मानता हूँ, क्योंकि मैंने प्रैक्टिकली ये चीज़ देखी है। मेरे बहुत से पेशेंट हैं, बहुत से लोग हैं जो एचआईवी पेशेंट के संपर्क में आए हैं, वो मुझे कॉल करते हैं, क्योंकि मेरे पास बहुत से ज़्यादा कॉल आते हैं एचआईवी एड्स पेशेंट के, पर डे कम से कम 10 से 15 कॉल आते हैं। और ये एक ही बात बोलते हैं सर, कुछ लोग बोलते हैं सर मुझे 6 महीने बाद आया, कुछ लोग बोलते हैं 8 महीने बाद आया, कुछ लोग 3 महीने में भी आ जाते हैं, ठीक है, कुछ लोगों को 2 महीने में भी आ जाता है। तो मैं एक ऑन एन एवरेज अगर बात करूं, अगर ऑन एक एवरेज टाइम की बात करूं, तो आप 6 महीने से लेकर साल भर मान सकते हो मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि मिनिमम 6 मंथ और मैक्सिमम सेवन, वन ईयर। 1 ईयर के बाद में आपको कोई चांस नहीं है कि भाई आपको एचआईवी एड्स पॉजिटिव आए। अगर आना है तो एक साल से पहले पहले आ जाएगा। अब इसका कारण क्या हो सकता है, देखो कई बार क्या होता है ना, इंसान की इम्यूनिटी कम या ज्यादा होती है, उसके ऊपर डिपेंड करता है। अगर किसी की इम्यूनिटी पहले से ही कम है, कमजोर है, खान पान सही नहीं है, दिनचर्या सही नहीं है, ड्रिंकिंग स्मोकिंग वगैरह करते हैं बहुत ज्यादा, एचआईवी मतलब ये बाहर की जो लड़कियां होती है, कॉल गर्ल वगैरह होती है, इनके संपर्क में आता है, ठीक है, तो उनको जल्दी आने के चांसेस होते हैं। जिनकी हेल्दी डाइट प्लान होता है, अच्छी खासी एक्सरसाइज करते हैं, अच्छा खासा दिनचर्या उनकी अच्छी खासी होती है, ड्रिंकिंग स्मोकिंग ऐसी हैबिट कुछ नहीं होती है, ठीक है, इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है, उनको जो एचआईवी वायरस है वो कंट्रोल करने में टाइम लगाता है, इसलिए उनकी जो रिपोर्ट्स में एचआईवी पॉजिटिव आने में टाइम लगता है, तो इसलिए इतना फर्क होता है विंडो पीरियड के अंदर। बाकी जो मेरे अकॉर्डिंग आपका छह महीने से लेके नौ महीने के बीच में ये विंडो पीरियड होता है, ठीक है। और बात करें कि भैया इसके इलाज की, तो इलाज तो भैया सीधी सी बात है, एआरटी है एलोपैथी के अंदर। रही बात आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट की, तो आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट से रिलेटेड कोई भी जानकारी अगर आपको चाहिए तो मैं नंबर आपको नीचे दे रहा हूँ, इस स्क्रीन के ऊपर चल रहा है, इस नंबर पे आप कॉल करें और जो भी जानकारी चाहिए आपको एच I V AIDS से रिलेटेड आप बिल्कुल ले सकते हैं दोस्तों। और साथ ही अगर ट्रीटमेंट से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो वो भी आप इस नंबर पे कॉल करके ले सकते हैं बिल्कुल। बाकी जो विंडो पीरियड से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन आप अगर आपको है इसके अलावा और भी, तो आप मुझे कमेंट में करके बताइए। और उसके अलावा हर महीने जो हम क्यू एन ए सीरीज लेके आते हैं, क्वेश्चन आंसर सीरीज लेके आते हैं, जो कि हमने लेटेस्ट ही शुरू किया कुछ दिनों पहले, तो उसके अंदर भी आप अपने सवाल पूछ सकते हैं हैशटैग आस्क किंगडम लगा के। बाकी अगर और कोई सवाल हो आपका तो मुझे कमेंट करें। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो मेक श्योर लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूं ऐसी किसी इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।